हेलो जैन दोस्तों, मैं राहुल सिंह, Rahul WiFi Study में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत और अभिनंदन करता हूँ। फ्रेंड, जैसा कि आप लोग जानते हैं, Uttar Pradesh अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने लाखों अभ्यर्थियों की एक बहुत बड़ा कह सकता है झटका दिया है। ऐसा झटका दिया है कि निश्चित तौर पर जो झटका कहीं न कहीं अभ्यर्थियों के हित में था। जी हाँ, अभ्यर्थियों के हित में था और आयोग ने सभी जो सूत्र थे जिनके वो कहीं न कहीं जो है आ, सच्चे साबित नहीं हुए और आयोग ने चौंकाया। आयोग ने रिजल्ट को लेकर के जो बातें चल रही थी, आयोग ने आ, उस दिन मुलाकात होने के बाद, अधिकारियों की मुलाकात होने के बाद उन्होंने कहा कि रिजल्ट को लेकर के अभी हम प्रक्रियाधीन हैं और रिजल्ट हमारा दिवाली के बाद जारी होगा। लेकिन आयोग ने सभी को चौंकाया और आयोग ने तमाम जो है दबाव जो बन रहे थे आयोग के ऊपर, ट्विटर अभियान चला और लगातार धरना प्रदर्शन के नाते आयोग को रिजल्ट को लेकर के आ, काम तेज़ी से करना पड़ा और फाइनली जो है आयोग ने झटका दिया जो छात्र हित में था, अभ्यर्थी के हित में था और आयोग ने आपका रिजल्ट यानी साढ़े सत्रह लाख अभ्यर्थियों का रिजल्ट जारी कर दिया है U P triple S C dot G O V dot in officially website पर। अब जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, आ, अपना नाम चेक करना आपको वहाँ पर जो भी इंफॉर्मेशन क्या क्या चाहिए वो भी मैं आपको बताऊंगा। कितने अभ्यर्थी PET परीक्षा से बाहर हुए, तो देखिए इसमें मैं आपको यहाँ बताना चाहता हूँ कि कोई बाहर नहीं हुआ है, है ना। ये मत सोचिएगा कि हम बाहर हो चुके हैं, हम फेल हो गए, पास हो गए, ऐसा कहीं कुछ नहीं है। आ, जो नोटिस है अभी हम लोग को रीड करके आपको दिखाते हैं, लेकिन उससे पहले चैनल पर नया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए आगे पूरी update one by one step by step आपको बताते हैं। यहाँ से आपको पता होगा और रिजल्ट की सूचना एक नोटिस के जरिए दी गई है। नोटिस पूरी रीड कर लेते हैं, सब कुछ आपके सामने होगा क्योंकि ऑफिशियली वेबसाइट अभी भी चल नहीं रही है, बिल्कुल एकदम से डेड हो चुकी है, एरर बता रही है। अब देख सकते हैं अट्ठाईस अक्टूबर की नोटिस। Uttar Pradesh अधीनस्थ सेवा चयन आयोग, पिकअप भवन, तृतीय तल, Gomti Nagar, Lucknow बाईस साठ दस जो भी चीज़ें हैं। आयोग की विज्ञापन संख्या एक परीक्षा दो हज़ार इक्कीस प्रारंभिक अर्हता परीक्षा यानी प्रीलिमिनरी एलिजिबिलिटी टेस्ट यानी PET दो हज़ार इक्कीस की लिखित परीक्षा चौबीस अगस्त को दो पालियों में आयोजित की गई थी। आराम से पढ़ेंगे। आयोग की बैठक दिनांक अट्ठाईस दस दो हज़ार इक्कीस यानी आज के दिन उक्त लिखित परीक्षा से संबंधित अभ्यर्थियों के परीक्षा परिणाम स्कोर को प्रकाशित करने का अनुमोदन प्रदान कर दिया गया है। प्रारंभिक अर्हता परीक्षा पर भाग करने वाले अभ्यर्थियों की परीक्षा परिणाम स्कोर आयोग की वेबसाइट पर अपलोड किए जाने की तिथि से एक वर्ष तक मान्य होगा, यानी अब ये आपका सत्ताईस दस दो हज़ार बाईस तक मान्य होगा। कितने? सत्ताईस दस दो हज़ार बाईस तक ये आपका मान्य होगा। सूच्य है कि आयोग द्वारा निर्देशों के उपरांत भी जिन अभ्यर्थियों द्वारा ओ एम आर सीट में प्रश्न पुस्तिका की सीरीज अंकित ही नहीं की गई थी अथवा एक से अधिक सीरीज अंकित कर दी, अभ्यर्थन निरस्त करते हुए स्कोर कार्ड जो आप सभी लोगों का निरस्त कर दिया गया है, अभिव्यक्ति अंकित की गई है। जिन अभ्यर्थियों को केंद्र अधीक्षक द्वारा औपबंधिक रूप से प्रवेश दिया गया था, उनके परीक्षा परिणाम स्कोर में उनकी स्टेटस के अनुसार प्रोविजनल अंकित करते हुए उनका परिणाम भी आगे अगर हम बात करें, देख सकते हैं कतिपय अभ्यर्थियों का परिणाम आयोग स्तर पर, तो ऐसे अभ्यर्थियों का स्कोर कार्ड अभी भी जांच के अधीन है फ्रेंड्स। आप सभी लोगों को घबराने की ज़रूरत नहीं है, चीज़ें आपकी भी हो सकती हैं। अंडर इन्वेस्टिगेशन यानी अभिव्यक्ति अंकित की गई है। ऐसे अभ्यर्थियों के संबंध में जांच के उपरांत यथोचित निर्णय लिया जाएगा। जो अभ्यर्थी परीक्षा के दौरान अनुचित साधनों का प्रयोग करते हुए पाए गए थे, उनकी श्रेणी तदनुसार अनुचित साधन यानी अनफेयर मीन्स अंकित करते हुए उनका अभ्यर्थन में निरस्त कर दिया गया है। ऐसे अभ्यर्थियों के विरुद्ध आयोग द्वारा निर्धारित प्रक्रिया अनुसार कार्रवाई की जाएगी। तदनुसार में उक्त परीक्षा से संबंधित समस्त अभ्यर्थियों को एतद् द्वारा सूचित किया जाता है कि प्रारंभिक अर्हता परीक्षा की लिखित परीक्षा का परिणाम स्कोर किया वेबसाइट पर अपलोड कर दी गई है। तो यानी बाहर कौन किए गए हैं, आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिल गई है। केवल ऐसे अभ्यर्थियों को बाहर किया गया है जो किसी न किसी अनफेयर बात किया जाए, अनफेयर जो है मीन्स के संबंध में था, अनुचित साधनों के संबंध में था, या फिर उनके कुछ गलत तरीके से फिल करने के कारण हुआ है इन्फॉर्मेशन, उनका जो है ऐसे अभ्यर्थी PET परीक्षा से बाहर हो चुके हैं। वो अब किसी भी परीक्षा के लिए आगामी आने वाले इस एक साल के अंदर UPSSSC के द्वारा आवेदन नहीं कर पाएंगे। रही बात, आपका स्कोर कार्ड भी जारी नहीं किया गया है, अभ्यर्थी निरस्त कर दिया गया है, ऐसी इन्फॉर्मेशन आयोग की तरफ से दी गई है। तो ऐसे अभ्यर्थियों को बाहर कर दिया गया है। अब यहाँ हम समझते हैं कैसे जो बासठ वाला अभ्यर्थी है वो चौरासी पे पहुँच गया है, ये जानना जरूरी है। तो आयोग ने, मेरे पास अभी स्टेटस नहीं है, तो अभी जो साइट मेरी ओपन की है, मैंने ओपन कर रखी है, तो यहाँ से इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ आप सभी लोगों का कैसे बासठ से पैंतालीस हो गया है। आयोग ने क्या क्या जारी किया है, रा मार्क जो आपने प्राप्त किए हैं, चाहे फर्स्ट चाहे सेकंड, उसके बाद नॉर्मलाइज्ड है ना, उसके बाद परसेंटाइल। अब मान लीजिए किसी अभ्यर्थी का जो है रा मार्क जो था वो 52 था, कितना 52 था। अब दो पाली में परीक्षा हुई थी तो नॉर्मलाइज, अगर उसके बाद नॉर्मलाइजेशन के बाद बात किया जाए तो उसका मार्क नॉर्मलाइजेशन के बाद कितना हो गया है, घटकर या बढ़कर, मानते हैं बढ़कर चौवन हो गया है। अब परसेंटाइल में, परसेंटाइल किसके बेस पे बनेगा ये देते हैं आपको ध्यान यहाँ बताना चाहता हूँ। परसेंटाइल ये है कि अगर आपने बहत्तर सही किया है तो आपके वो छियानवे, सत्तानवे, अट्ठानवे ऐसे नंबर होते हैं। परसेंटाइल मतलब एक्यूरेसी, आपने कितने अटेम्प्ट किए थे, आपके कितने रॉन्ग हुए हैं, कितने सही हुए हैं, इस पर डिपेंड करता है। तो वो चौवन नंबर वाला जो नॉर्मलाइजेशन के बाद नंबर था अभ्यर्थी का, उसका जो अगर एक रसी सही है तो वो कहीं न कहीं वो चौरासी परसेंटाइल पे पहुंच चुका है। कितने पर? चौरासी परसेंटाइल पे पहुंच चुका है। तो चीज़ें I hope समझ में आ गई होंगी आपको। कितना मानिए रा मार्क आपका कितना था, 52। ये आपके रिजल्ट के स्कोर कार्ड जो है वहाँ पर इन्फॉर्म किया गया है आयोग की तरफ से। रा मार्क आपका 52 है। उसके बाद नॉर्मलाइजेशन के बाद अंक आपका 54 बन रहा है। उसके बाद परसेंटाइल जो है वो आपका जो है कहीं न कहीं वो चौरासी बन जा रहा है। एक मैं आपको ये उदाहरण दे रहा हूँ। तो इस प्रकार से आपके जो अंक बासठ से वो कहीं न कहीं चौरासी, पचासी, छियासी, चौरानवे, पंचानवे जो भी हैं परसेंटाइल में पहुँच गई हैं। अब रही बात लेखपाल भर्ती को लेकर के, तो लेखपाल भर्ती आयोग कब जारी करेगा ये कुछ कह पाना अब कहीं न कहीं आयोग की जो उसकी कार्य संस्कृति है कि वो सूचना कुछ और देगा, काम कुछ और करेगा। तो इस प्रकार से आयोग के ऊपर भरोसा तब भी नहीं था, आज भी नहीं है। लेकिन आयोग की तरफ से जो डिसीजन आज लिया गया है वो निश्चित तौर पर अच्छी बात है, है ना। आयोग कब क्या कर देगा इसकी इन्फॉर्मेशन जो है आ, बात किया जाए बहुत गहराई तक जाना पड़ेगा, क्योंकि आयोग ने जिस प्रकार से ये साढ़े सत्रह लाख अभ्यर्थियों का रिजल्ट जो है जारी किया है, निश्चित तौर पर वह बहुत ही अच्छी बात है, क्योंकि आ, रिजल्ट जारी करना इतने दो महीने में आयोग के लिए एक बड़ी चुनौती थी और इस चुनौती पर विजय प्राप्त किया है आयोग ने। निश्चित तौर पर आयोग की एक काबिल तारीफ है फ्रेंड्स। रही बात लेखपाल भर्ती को लेकर के, मैं आपको बताना चाहता हूँ लेखपाल भर्ती का विज्ञापन कब आयोग जारी करेगा अभी ये दूर की बात है, लेकिन कब जारी कर दे, इस महीने में कर दे। देखिए इस महीने में तो चीज़ें आपको पता होगा, आज 28 तारीख हो चुकी है तो कुछ नहीं होने वाला है। रही बात नवंबर की, तो नवंबर में आज जो है जो आयोग से बात हुई थी, आयोग ने रिजल्ट को लेकर के, तो वो कहा था दिवाली के बाद रिजल्ट देंगे। जब परसों आयोग पर अभ्यर्थियों की जमावड़ा हुआ तो आयोग निश्चित तौर पर अभी एएनएम की भर्ती करेगा, स्वास्थ्यकर्ता स्वास्थ्य कार्यकर्ता की भर्ती करेगा, क्योंकि प्रदेश में इनकी सख्त से सख्त जरूरत है और सरकार शासन पूरी तरीके से इस भर्ती को लेकर के आयोग को सख्त निर्देश दिया है कि इस भर्ती को सबसे पहले पूरी किया जाए। रही बात नियमावली को लेकर के, लेखपाल की भर्ती को लेकर के, तो ये कहीं न कहीं अब दिसंबर में जो है इन्फॉर्मेशन जो है लग रहा है, जो सूचना लग रही है कि इन्फॉर्मेशन में ही अब ये विज्ञापन जारी किया जाएगा दिसंबर तक, है ना, दिसंबर तक संभावनाएं हैं। तो ये एक बड़ा अपडेट आप सभी लोगों के लिए था। रही बात रिजल्ट को लेकर के, तो चलिए मैं एक बार आपको रिजल्ट को लेकर के यहाँ से इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ, कैसे आप चेक कर सकते हैं। आपका रिजल्ट यहाँ से आ सकता है, कहाँ से? यहाँ से आपका रिजल्ट आ सकता है फ्रेंड्स, है ना। Click here to preliminary examination test score card, जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे देख सकते हैं नया पेज ओपन होगा और साइट अभी भी चल नहीं रही है। मैं किसी प्रकार से साइट यहाँ पर देख सकते हैं अभी भी रुकी पड़ी हुई है, तो अभी भी ये साइट चल नहीं रही है। एक बड़ी चीज़ है आप सभी लोगों के लिए। तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं। अब यहाँ से इंफॉर्मेशन आपको फिल करना होगा, है ना। इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो एक नया पेज और ओपन होगा। क्या करना आपको, यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर भरना है। अगर रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं तो आपको कैंडिडेट यहाँ पर आपका रोल नंबर भरना है, तो आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर क्या जाएगा, अब एडवर्टाइजमेंट नंबर जानना है, यहाँ पर अपना रोल नंबर डालना है। क्या डालना है यहाँ पर देख सकते हैं, रोल नंबर सिक्स डिजिट का आपको जो भी है आपका डालना है।
डेट ऑफ बर्थ डालना है, वेरिफिकेशन डालना है, जेंडर डालना है, सी रिजल्ट आप कर देंगे, है ना, और आपका रिजल्ट ओपन होकर के आ जाएगा, है ना। रजिस्ट्रेशन नंबर अगर आप भूल गए हैं तो आपको करना क्या होगा, पहले आपको यहाँ नो योर रजिस्ट्रेशन नंबर पे जाना होगा, है ना। नो योर रजिस्ट्रेशन पे जब आप जाएंगे तो एक बार पुनः देख सकते हैं ऑफिशियल वेबसाइट जो है अभी भी ये रुक सी गई है, है ना। तो मैं आपको यहाँ से इन्फॉर्मेशन दे दे रहा हूँ, लगभग चीज़ें आपको समझ में आ ही रही होंगी फ्रेंड्स। तो आप लोग इस तरीके से अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन नंबर भी यहाँ से, ये भी आठ बजे तक, आठ बजे तक आपका जो साइट है ये अच्छी तरीके से काम करने लगेगा। तो बहुत ज़्यादा परेशान मत होइए, रिजल्ट तो आ ही चुका है, देख लिया जाएगा आज या कल, जैसे भी इंफॉर्मेशन होगी, है ना। तो घबराने की ज़रूरत नहीं है फ्रेंड्स, है ना। तो आप लोग ये चीज़ें कर सकते हैं बहुत आसानी से, है ना। तो वीडियो अच्छी लगी हो, खबर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और इस वीडियो को शेयर करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।